यहां ओके यह यह ग्रीश क्यों नहीं आया आज ग्रीश ग्रीश जल्दी से वीडियो अनकर अपना और ग्रीश तो किया था लेकिं थोड़ा से यह लिए फोन से हूं फिर मैं कामरा ओन करता हूं पर मैं लापटॉप से आता हूं तो मैं कामरा ओन करता हूं अज जो बच्छे हम टॉपिक करने जा रहे बहुत मतलब इंपक्ट मोस्ट इंपोर्टन है और आगे विद्वानशी बीमारे पड़े उसकी गड़े में कुछ प् लेकिन यह बहुत इंपोर्टन है बिहान से एक चीज को सुनना आग जैसे आपको पहले भी बताया था कि एक दुक्तर है हमारा इसको हम पांच पांच पार्ट्स में प्रैस्ट लेस एंड परमोशन अमने इंट्ड़क्शन तर्शन सब श्चान इसको उसके बाद हम आगे पर प्राइस में प्रेस्ट में पढ़ा जाए आ प्रेस्ट में तूह घंजेंग दो डिशिशिंस लेनी हो उसके बारे मिंदेज आगे वागे शारी अपने प्रमोशन में प्रमोशन में और प्रमोशन में चार दिया जा रहे तो आज अपना मोस्ट इप्रोडन टॉपिक करने जा रहे है जिसका नाम है यह जा रहा है यह कह रहा है टॉपिक क्या कहता है यह टॉपिक कह रहा है कि जो मार्केटिंग का कॉंसेप्ट हम आज की देट में फॉलो करते हैं क्या वो पहले से ही यही कॉंसेप्ट फॉलो होता था पिर उस कॉंसेप्ट के भी कोई ड्रॉबैक्स आये लूप होसा है फिर कोई और कॉंसेप्ट ने फॉलो करना शुरू कर दिया तो इस तरीके से जो आज इस तरीके से इवाल हुआ है तो बेसिकली क्या होता है यह पांच इस तो आज करें सबसे पहले जो कॉंसेप्ट होता था उसको कहा जाता था तो रॉड़क्शन पॉंसेप्ट्शन फिलोस्फिक हमें पढ़नी है कि यह फिलोस्फिक क्या कहती है फोकस क्या है इस क्कॉंसेट के कुछ लिखे एक स्थ 30-30 साल चला कॉछ उसके बाद Εक साल चला उसके बाद इस कॉंसेट के भी कुछ पिर आया आपका इसका करने का चले उसके बाद यह पहले यह चलते थे उसके बाद यह और यह कॉंसेट भी बहुत साल चला और उसके बाद इसके भी कुछ लोगों को ड्राइब लिखने लग गया और आज की डेट में जो कॉंसेट नमारा फ्राक्टिस में है जो आजकल को स्पॉलो करती है वह तो साइटल मारे किटिंग वह तो है तो आज तो आज हम यह कॉंसेट फॉलो करते हैं इसके अभी तक कोई ड्राइब नहीं आए इसके यह कॉंसेट रम आज वालो है पिर सब्सक्राइब कर पर सब्सक्राइब मेनजमें या इसे रही पोकूस पूलकित मुलकित बहुत ही नीड आई बुझत कंद्राप को लिट्स हो रहा था इतने बज़े होता है इतने बज़े होता है अच्छा उसके बाद हम आगे तो अगर डालेक्ट कोशन आगे तो आप लिखे लोगे आपको बहुत बड़ा सब्सक्राइब करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कैसे हमें बता चलेगा कि प्रोड़क्शन कॉंसेट्ट है या मार्केटिंग कॉंसेट्ट है या कौन सब्सक्राइब सबसे पहले हम अपना शुरू करते हैं प्रोड़क्शन कॉंसेट्ट कहता क्या है पहले इसको समझ नाम से कुछ-कुछ प्रोड़क्शन कॉंसेट्ट क्या कह रहा है पहले तो बात कहते हैं कि पहले की बात करें तो क्या था जो फर्म्स थी जो सप्लायर्स थे वो तो कम थे कि हर इंसान बिजनस नहीं करता था सप्लायर्स तो उइस तो प्रोड़कर उस चाहिम पे लो लोग दोने कि पीछे नहीं भागते थे लोग जादा ब्रैंड के पीछे नहीं बागते तो हम उस रेस्टुरेंट में खाना खाने के लिए आज तो लोग को अपने आज पास चीज़े चाहते थे वो ज़्यादा घर्ट नहीं करना चाहते थे कर लिए मतलब मैं जादा दून्टव नहीं चाहते तो बेसिकल आप बताओ की कौंसी चीज़ें बिक्ए कैसी चीज़ें बिक्रों अगर इस तरीके की सोच है इसकी की लोगोंकि तो कैसी चीज़ें कि निस से क्या होगा चीब आइटम कि तो पने लेकिन बाइटर सिस्टेम में भी आपको चीज क्रीज निया उसके तो आप चाहे बार्टर लेलो चाहे मनी लेलो वो कोई कोशन नहीं है कि हमें चीज़े चाहिए और इसली अगर मेरा आप मैं आप से सवाल पूश्टा हो कि अगर आप एक कंपुनियों एक परम हो ठीक है और आपकी ब्लीफ है प्रड़क्शन कॉंसेट तो आप क्या करने की कुशिष करोगे आप करने की कोशिष करें और खंट हो लोता है अगर जादा को जादा से जाद मिल जाएगी सब्सक्राइब सब्सक्राइब किस चीज़ के उपर focus होएगा आपका focus होएगा कि आप चीज़ों की mass production करो जिससे आपको economies of scale मिंचे और economies of scale अगा आपके achieve हो गया तो आपकी cost कम हो जाएगी और उसकी वज़े से जब आपको ज़्यादा होएगा तो आप easily उसको लोगों तक पहुचा पहुचा समझ में आ गय लोगों की income होनी शुरू ही लोगों की capital income वाली देश की बड़ी GDP बढ़ा तो लोगों को समझ आया दीरे-दीरे लोगों को समझ आया कि यह जो है यह हमें चीप के नाम पर हमने चीप मांग गया हमें चीप के नाम पर चीप बेज रही है चीप मतलब घडिया बेज लोगों ने बोला कि भीया मुझे अब सस्ता नहीं चाहिए तो मुझे अच्छा दो चाहिए मैं इसे पैसे तो यह concept दीरे-दीरे फेल होने लगया जब लोगों के लोगों के पास पैसा सब्सक्राइं लोगों के सब्सक्राइब अब कौनसा या कॉंसेट में प्रॉड्ट कॉंसेट हमारा नेक्स्ट कॉंसेट आया जानले आक पहला तो इस आप क्या किया चैता है कि हमें जादा बनाना है इसने पोस्ट कि पी जाए और हमारा जो समान है वो इसा आपने दो से ज्वाइन तो कहे लिया तकि दोनों से ही आपने तो वीडियो नहीं किया एंजी तो अब हमारा नेक्स्ट कॉंसेट आता है अब जैसे नाम से ही समझा रहे है तो डिट कॉंसेट में क्या हुआ जैसे मैंना आपको बताया उसका जो ड्रॉबैक था वह इस कॉंसेट का बेसिस बन गया प्रट्शन कॉंसेट का ड्रॉबैक था कि सस्ता जब लोगों को मिलने लग जा तो उनको यह लगने लग जा कि घटिया क्वालिटी तो इस कॉंसेट पर जो फोकस था वो किस चीज़ को पड़ा प्रक्स पॉकस के चीज़ को पड़ा वालेटी ओप तो यह कॉंसेट क्या कहता है यह कॉंसेट कहता है कि एक तो अच्छी चीज़ बनाओ और उसको सिर्ब अच्छा बनाना नहीं उसके रिजर्श करते रहो उसको टाइम टुदाइम इंप्रूव करते तो प्रोड हां तबहुति एकि मड्यकित में अगर वह अच्छी क्वाहिटी के प्रॉडेट एंप्र इंद से लगी और उसकी उन उन प्वाहिटी को टाइम टॉटी गाली तो अब मेरे आप से कोशन कया है कि मान दिजिए आप इंशे ओक आप एगसा क्वान हो इसका किका सब्सक्रण क्वालिटी आपको अपनी क्वालिटी बहुत कर दिये और उसके रिसेर्च करते रहना है इसने कि वह क्वालिटी टाइम और इंप्रूब क्या मतलब हुआ कि घर से निकलता ही मिल जाए आप जादा ट्रैवल में करोंगे तो वह कब हो सकते हैं बनाई बहुत लिमिटेड रहो तो मैं हर जगा थोड़ना उसको हर सारे मानले मैं कुछ बना रहा हूं जो पिछले आज ऐसा नहीं है आज ऐसा नहीं है मतलब आज एक बा बुखारा रेस्टरेंट की रालमक नहीं खानी है अब आज तो आज तो तो उसी रेस्टरेंट से खाना काऊगा तो कि मुझे वहां की क्वालिटी बहुत तो यह इसे डेली लाइफ के लिए तो अज आज आज पिछले वाले में नहीं वाले आज एसा नहीं है कोई बीचीज ले लो आप आप लगशेटर अपको मतलब यह आप कहसा सकते हो कि अलगशा प्लॉडिट के साथ से है अगर तेरे गहर में कोई मानले कोई चोटी सी चीज है ले कौफी लेड़े पहले तेरे ग आज अगर मैं कहता हूँ कि आज आपको बहुत पैसे है तो आपको बता है कि एक कॉपी है जो आपको साउटेली के एक डिटेल शॉप में मिलेगी तो आप जाओगे ना पसंद करोगे ना आज आप अपोड़ का सथे लोगों का व्यूपॉइंट बदला है आज इसे बिल्कि अब यहां आगे बढ़ेगे आज प्रॉडिक क्या अब देखो अब बार बता कि क्या कोई प्रॉडट इसलिए वह बहुत अच्छी क्वालिटी का है आपको कुछ यहां पर काओ को इतना ज्यादा हम पूछते हैं और कि मैं बेस्ट बनाता हूं टो चल सकता हूँ तोड़े दिन मेरे को लगता है कि सक्सेस मिल भी जाएगी तेकि मैं बहुत ज़्यादा अच्छे लॉंग टरम नहीं करता हूँ ठीक है आगे चलते मान लीजिए मैंने कोई कोंब मनाया मैंने एक ऐसा कोंब मनाया जो कोंब प्लस मसाजर है और क्या है कि आप उ तो उसके लिए कोंब काम आएगा यह यूज करेगा तो कहने का मतलब क्या है कि सिर्फ प्रॉडेट्ट अच्छा होए तो वह बिग जाएगा यह चीज भी पॉसिबल नहीं है कुछ टैम तक बिग जाएगा लोगों को समझ आएगा कि हमें यह चीज़े नहीं चाहिए अब पर हम इंडिया जैसे देश में चाहां पर हम पूछते हैं वहां पर हम चाहें कितना ही अच्छा भी पर क्यों ना हो हम उसको नहीं खाएगे हम उसको हाथ भी लगाएगे तो कहने का मतलब क्या हुआ कि सिर्फ इस लिए बिग जाए क्योंकि वह बहुत अच्छी है यह हो पाएगे हैं मार्केट में अगर हम लोगों की नीड को समझे क्या मतलब हुआ हम तभी सक्सेप embedded को समझेगे और उसके साफ से छीजवे बनार को यह जाते हैं तो क्या हूआ कैसरा जब यह गौदट चलना था और यह को कश स्क्षक हो सकते हैं मार्केट में जब हम लोगों की नीट को समझ के चीज़े बनाएगे लेकिन इससे पहले कुछ लोग बीच में आ गए और इसा नहीं है हम गंजे को भी कोंब बेच सकते हैं और हम इंडिया में भी बीव का बरगर बेच सकते हैं यह तो आपके अंदर बेचने की शक कुछ भी बेच सकते हो तो आपको आना चीए कि है कैसे वेच होगे उन्हें ने बोला एक नया concept नंने निकाला इसका उन्हे नम दिया सेलिंग को उन्होंने बोला सेलिंग कॉंसेट का मानना था कि कुछ भी करके कीजों को बेटना है अगर इस कॉंसेट का मानना था कि अगर कस्टमर को अकेला छोड़ दिया जाए तो वो अपने आप चीजें नहीं खरी देगा माली के तो वह अपने आप चीजें नहीं खरी देगा हमें क्या करना को करना पड़ेगा हमें करना है हम्हें उसको पर्मोशन करनी पड़ेगी यह सिक्यू know सांपल से समझाएं आपने आपको शाहिए पता नहों जैसे वह विद्या मंदे लासे से जो साइंस के बच्चों को पराते हैं तो साइंस में जैसे तीम होते हैं सब्जेक्स होते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो और अद मैट्स इसको डादो बच्चे जो अच्छा नहीं पराता तो बच्चे क्या है फिजिक्स की कोचिंग यहां से लेना पसंद नहीं परेगा अब बच्चे को केमिस्ट्री तो परना है मैच भी परने तो यह क्या हो गया हमारा समझ में आई बात कि कस्टमर को अगर आप फोड़ोगे तो वह आप अपने आप चीज़ें लेगा है तो आपको जबदस्ती करो उसको उसको इतना ज्यादा प्रमोट करो अपनी चीज़ को कि वह वो लेने में भी मजबूर हो जाए जो उसकी लेने की कोई भी इंटेंशन नहीं थी आप कितन अप जैसे आप गन्जे को आप सी कॉँप केश तो आप मेरे, है और मैं आपको बेच कुछ और दिया तब जाके तो में एक अच्छा सेल्समैं हूं और मैं कुछ भी वेच सकता हूं तो अगर गंजे को बेचना है तो आपको इस तरीके कि उसको फी बोलोगे वही यह सिरफ कोम्ब पाल कोड़ना मुलाता है यह तो मसाज़ करते हैं इससे एक्षाब पहले जैसे मैंट जैसे एक और पास्टूड होता था चेंट इसका नाम था विंपी यह अभी भी नाम सुनों आगा तरह आज यह खतम हो चुगा इसका स्टर एक डेली में बहुत तो इन्हों ने बहुत टाइम कोशिश की आप इनके पास जाते दे ना या आप इनसे कोई भी बर्गर देते दें यह आप से पूछके यह प्री में एक छोटा सा बीफ बर्गर रख देते एक चोटा सा अब से पूछके कि आपको अगर दिक्कत नहीं तो यह सैंपल है आप ट्राएब अब जैसे हम तो इंडियन ने हम तो प्री में कुछ भी मिलेगा तो खाएगे तो काफी टाइम लोगों न लोगों का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगा तो लोगों ने बहुत बार जाके और करके भी खाना शुरू किया तो उनका यह बर्गर इट भी हुआ काफी टाइम चलने भी लग दिया लेकि दीरे-दीरे जैसे मैंने कहा इंडिया में हम बीफ जैसे चीज़े नहीं खा सकत तो हमें दीरे-दीरे रिलाइज हुआ नहीं है यह हमारा cup of tea नहीं है तो यह पेल हो गया तो हुआ क्या आप लोगों को मैंने जबरदस्ती की आप लोगों को मैंने एक टेस्ट डेवलप भी करवा दिया लेकिन क्या मैं जादा सक्सेस्फुल होपा हूगा नहीं होपा पर लो तो क्या हो रहा है आज की डेट में ठीक है कि लोग बच्चे यह लेना चाहते यह लेना चाहते तो उसका फिजिक्स भी ले रहे है तो लेकि दीरे-दीरे क्या होएगा कोई और ब्रैंड आ जाएगा तो आपको आप्शन देगे कि आपको जो पढ़ना है पढ़ लो तो लोग बच्चे इसमें स्विच करना शुरू करतों देगे ना क्योंकि हर बच्चा रोलना पोड कर सकता है तो कहने का मतलब क्या हुआ कि सेलिंग कॉंसेट भी एक टाइम तक चला लेकि दीरे-दीरे-दीरे वो भी पेल हो गया क्योंकि सेलिंग कॉंसेट किस के उपर ब चला कर सकते हैं नहीं सकते, और अगर चलो आप एक बार किसी को मैंटबेट कर लोगे, जो बार भी कर लोगे, क्या आप बार-बार कस्टमर को मैंटेट कर सकते हो, वह आपको एक time के लिए जूर ना रहना है, मारकेट में आपको लॉपलोंग टेले-ई-बार लूप लूए 10-15 साल तक खोड़ना मैनिपुलेट कर सकते हो तो ये concept ही हमारा देल हो समझमागी बाद finally अब आया marketing concept जो कई सालों तक चला बहुत लंबा चला और marketing concept क्या कहता है marketing concept कहता है कि अगर कोई firm successful होना चाहती है अगर कोई business successful होना चाहता है market में तो उनको customer की needs and wants को समझना है उनको study करना है और products बनाने है जो customer की needs and wants को satisfy कर सके better than the confidence आई बाद समझ मैं तो क्या करना है आपको पहले देखना है कि आपके customers कौन है वो क्या चाहते है आपसे फिर आपको ऐसे product develop करने है जो उन needs and wants को satisfy कर सके better than the यह बात समझ मैं तो मतलब आपको पहले product नहीं बनाना पहले आपको लोगों की needs को समझना है पहले आपको लोगों की bonds को समझना है अब इस concept के बारे में अगर आपका बिजनस है और आप इस concept को follow करते हो तो आपका focus किस चीज़ के उपर है अब देखा जाए तो इस concept से भी बहुत drawbacks निकल सकते है इस concept की भी बहुत negative point है क्या-क्या है? मैं बता है पहले बात करते है girl की लड़कियों की तो पहले बात करते है जानवी की जानवी को no offense अभी आतिवान शिवावेधिका आई नहीं ये concept कहता है जो लोगों को चाहिए वो दो फिर जो लोगों को चाहिए वो तो अब लड़कियों को तो शॉख है leopard skin का बनावा परस जो एक leopard के जानवर है leopard skin का बनावा परस परस ऐirt लोगों को पसंद होता है leopard skin का कश ये फिर animal first से बनावा हिनको और चहीए animal विश्पूरी करने के लिए एनिमल्स को मार थो तो कि इनकी नीड को पुरा करना है जी बताओ कर रहा है करा है बिल्कुल कर रहा है बहुत हो तो नहीं कर रहा है लेकिन क्या हम ये करते रहे लोंग टॉम्ट नेकर आप जैसे सल्मान खान है अब वो चाहते है कि अपने गढ़ में वो ब्लाक डियर के सींग लगाना चाहते है रिच है वो एलिफेंट के दांत लगाना चाहते है तो क्या अब जैसे यह कॉंसेट कहते है कि लोग जो मांगे वो उनको दो यह पहुंचता है एक पार्टी में और वहां मांगता है तो मुझे तो फिर इसकी नीड पूरी कर देनी चाहिए जो मांगे तो आज कल नया नश्या चला वे पता ही होएगा पुल्कित को को आज तो एक स्नेक बाइट भी होती है यहां पे स्नेक को इतना सा उसका जहार निकाल ऐधा यह पार्टी में तो यह चीजें यह जादा से इस में है जादा सीरीज नीं हो रहा है यह सीरीस की बात तो इस पॉलब रहते सब्सक्राइब पालूब फेला ने चोड़ चूड़ चुगा अच्छा चा चाल अच्छी बात है तो एक बात हो तो यह पक्त पादाई तो क्या मैं यह विश्मूरी करूं क्या मैं बड़ा यूज करना चाहिए क्योंकि यह इस बंदे की नीड है तो कहने का मतलब क्या है कि अगर मार्केटिंग कॉंसेट को ब्लाइंडली फॉलो करने लग गए तो उससे काफी सारे हमारे सोशल इवन सोशल इल्स हो जाएगे मतलब जैसे मैं आपको खा हमारे जो रेयर स्पीसीज है वो एक्स्टिंट हो जाएगा हम ड्रग एप्यूस पिला देगे हम और भी बड़े गलत काम करेगे अगर हम ब्लाइंडली इस्पॉंसिफ को फॉलो करने लग जाए तो यह ब्लाइंडली फॉल देखना है हमें सुसाइटी का वेल देखना है हमें कोई ऐसी नीड पूरी नहीं करनी इससे कहीं ना कहीं जो सुसाइटी है वो उसके साथ कुछ गलत हो तो आज का जो कॉंसेट है जो आज की टाइम पे रेलेवेंट है वो है तो साइटल मार्केटिंग कॉंसेट और यह जो at the same time also keep in mind कि no such need is fulfilled that somewhere exploits the society society, environment, हमारा culture वो चीज़े हमारी ख्राब नहीं होगी इस concept का अभी as of now कोई drawback नहीं है इसलिए यह हमारा last concept है जो आज की डेट में हर फॉर्म करती है फॉलो करने को जैसे अगर मान लो इसका भी कोई drawback आता है तो इसका भी कोई successor आ जाएगा आज के टाइम पर अभी as of now इस concept का कोई drawback नहीं है तो आप cycle समझो cycle क्या है हमारी evolution समझते है पहला था production concept जो किसके उपर वेस था कि आप जादा से जादा बनाओ आप जादा से जादा बनाओ जो कहता है कि आपको अच्छी quality quality of products अच्छे हों पिर आया हमारा selling concept जो कहता है कि by hook और troop आपको समान बेचना है aggressive selling करके आपको समान बेचना है aggressive selling करके aggressive selling and promotion करके आपको समान बेचना है पिर आया हमारा marketing concept जो कहता है कि आपको लोगों की needs and wants को fulfill कर दो एन फाइनली आया हमारा तो साइडल मार्केटिंग कॉंसेप्ट जो कहता है कि नीज इन वांस को फुल्फिल करो नीज इन वांस ओफ दा कस्टमर नीज इन वांस ओफ दा कस्टमर एस एस वेल आस वेल आस आज की चाहते हैं हम चाहते हैं कि चीज आसपस हमारे मिल जाएं लेकिन वह इसमें इसमें है हमने इसमें हैं क्योंकि वो इसका की पॉइंट नहीं है जैसे पहले वादे में प्रडक्शन में लोना की पॉइंट का आज आज हम पोशिक करते हैं अगर विंप्यूट कर सकते की मारी नीड yeah वांट है कि हाप है आम में पास ही मिल जाएं नइडर ऑन्स नीडर फॉन और ऑन्स के ने इन है कि आपकी चीज आपको पास मिल जाएं तो मैं एज़ तो लोग ऐसी फर्म्स है तो आपको खाना दे रही है बहुत अच्छा खाना नहीं है तो आपका पेट पर है तो आपकी वह नीडर वांट है तो हाँ तो इसी में क्या है तो इतना जादा इंपोर्टेंट नहीं है कि इसको इसको करना चाहते हैं इसको सबसे वहले हम पर रीट करेंगे क्योंकि इसकी जो लैंग्वेज है तो फोड़े से ना उसमें वर्ड जो यूज हुए है नोट में वह थोड़े से अच्छे लेवल के यूज हुए तो हम उसको पहले एक बाए अच्छे से रीट करते हैं उसके बाद में को इसकी एक कमपेरिटिव में आपको टेबल बन वाओगा एक पांचों कॉंसेप्स का मैं तीन कोश्चन लिखवा होगा यह आभी हमें करें चलिए आप नोट करना चाहते हैं इसको करें लीजिए फिर आम इसको अपने नोट में से लिखी देखें अब अब आए अपने बुक में कम टू पेज नंबर इस टॉपिक को बेरिंपोर्टन पर करिए पोर के स्टेडी नंबर यह आपके नोट कर थी पेजोएगा यह फिए नवार्ट इस पर आजो इस concept को marketing management philosophies को बेरिंपोर्टन मार्ट करिए अब मैं आपको एक बात बार बार बोड़ दाओ कि जो इसकी लांगवेज मैंने यूस किया ना एक्षिन जो लांगवेज इसमें है वो थोड़ी हाई लेवल किये मतलब मैं खुड कहा हो कि दोड़ी अच्छी है अगर समा इसली याद हो जात तो अच्छा है इस टीक है बना तो अपने लागनेंवेज कर सकते हैं अब प्रॉड़क्शन कॉंसेट किया था कि सस्ती चीज और इसली मिल जाएं यही था ना अब देखो इसमें क्या लिख्या अब देखो इसमें क्या लिख्या था विडिव्शन कॉंसेट्ट ओल्स दा व्यू तो पोटेंशिल चाहते हैं तो आपको समझ में आया कि कहने का मतलब कि लाइन होई है कहना वही चाहते है बस उसको इतना जादा अच्छे वर्ट्टी उसकर देट लोगन टेकलन ना, अब फोकस अगराब एक सी फर्म हो तु क्ट्ण्ठ भॉड्टिन के Prof W थी लोड्क अधरी अफर दॉड्ट्टाम टेकश इंविस बनाके economies of scale अचीव करके पॉस्ट को कम करने पे हैं तो अंडरलाइन करिये लोगों को समझ आए कि हम हमेशा वो चीज़े नहीं लेगे जो सस्ती है और असानी से सब्सक्राइब किसी में एक ज्यादा हो सकते हैं तो सोच के बताओ बिना देखे बताओ आज की डेट में आगे मैं आपसे बोलू कि प्रड़क्शन कॉंसेट कहां सक्सेस्फुल हो सकता है तो बताओ सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब करें लोग पैसा देखके समान खृते हैं जहां आज भी लोगों की इंकम कम है और वो समान खृते हैं अपनी सब्सक्राइब को देखके मेडिसिन जैसे आपने का नहीं आज तो आपके आज की टाइम पर देखो आज अगर कोई क्या कहते हैं कि जो डॉक्टर ने लिखिया है तो वही देदे हम अगरा सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर सकते हो तो आप सब्सक्राइब को चेंज करोगे आपके जो डॉक्टर ने लिखके दिये तो वही में को देए यसा नो होता है कि हमेशा ही फॉलो होते है बाप उराने वाली भी कुछ लेकिन अगर कोई ऐसे देश है जहां पर लोग आज भी बड़े गरीब है तो वह यह सब्सक्राइब करना तो वह क्वानिटी कराप बना रही है तो इतना बना रही है कि उसको बेच सकते हैं तो आज भी वह फॉलो हो रही है बट आज मास केल पे जो है पर सुटेबिल्टी तो प्रदक्शन कॉंसेट लीट्स तु अपर अगर्ट पर बाइब बाइब कॉस्ट अधिक अविलिबिल्टी कंसिट तो जहां आज कॉस्टमर्स को पैसा और अविलिबिल्टी पे डिपेंडेंट है वहां पे यह आज आज चलते चलते प्रदेट कॉंसेट प्रदेट कॉंसेट वह ना कि जो लोग पैसे नहीं है जिनके बहुत मुश्किल है जो अब लेवल नहीं है अपोर्ट नहीं कर पादेब क्या होगा गिरीष क्या होगया गाँ ग्या होगया चलत नहीं अच्छा लंग रहा है जियान अिदा गड़ाई पर आज हमाद प्रदेट पॉंसेट प्रॉद्ट वोल्स देखो अगें फ्लाइं कोडी और सी करी एक बिस्नेश गोल्स पोलॉड को पार्दी आर्प्रय एंध अब आई ये फोकस अगर आप एक ऐसी फोर्म ओचो यह इंप्रूब करती है तो आपको फोकस किसको अभी आपने बताया अच्छा प्रॉटिट बनाने पे और ना सिरफ बनाने पे उसको उसकी रिसर्च करते रहना है इससे हम उसकी कॉलिटी को डे बाइड बाइड अब जैसे वह ने बहुत सब्सक्राइब को कि क्स्टमर्स हमेशा ऐसे चीज़े नहीं खरी देगा जो की अच्छी क्वालिटी के है तो कॉस्टमर्स में नॉट भाइड अप्लॉट इस बिकॉस इस अप्रॉटिट अपना ब्रक्ट बॉक्स बनाके कही लिटलो इससे आपको याद आजाएगा अभी तो आप एफिल में चल रहे है आपको अगले मार्च में एक्जाम्स देने है तो उस चाहिम तक याद रहने कि आप छोटा सा करे एक्जांपल लिख लिए ना तो आपको मेरी क्लास रिकॉल हो जाएगी जब आप बाद में इसको मैं पहले रीड करता हों पर हिंदी में बताता हुब पहले मांपो बताता हो कि क्या हमने क्या डिसकॉस कीया था यह कॉनसेफ्ट कहता है कि इसरे मार्केटिंग में यह रहा है पॉड़क्ट वाला भी हो रहा है मार्केटिंग वाला करता है क्या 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 कहता है तो एक शेप है तो मांदेख शेप हो तुने कोई नहीं वो करेंगे डिश्वना और वर्ड नंबर वन है तुने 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 नहीं सक्सेस्वल हो पाएगा क्योंकि लोगों को नहीं चाहिए तुने अपने मंद से चीज मना लिए अधिस प्रॉड़क्ट पर करेंगे कि वह अच्छी बना लेकिन देख लें लोगों को चाहिए कि नहीं समझाई बात को परक समझेंगे शुरू होता है प्रॉड़क्ट से मार्टिंग कॉंसेट शुरू होता है लोगों की नीज यह परक है यह अभी हम कंपैरेक्टिव स्टडी करें अब आचो सेलिंग कॉंसेट क्या कहता था सेलिंग कॉंसेट कहता है कि अगर कस्टमर को अकेला छोड़ दिया जाए तो वह आपकी चीज़े नहीं क्रीदेगा या इतनी नहीं क्रीदेगा इस से आपको प्रॉपट हो तो कस्टमर्स को जादा क्रीदवाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसको उसको पर्सूइट करना पड़ेगा उसको aggressively promote कर जे लाइन को इंग्लिश में देखो कैसा है selling concept holds the view that customer if left alone would not buy or not buy enough of forms product in other words in order to make a customer buy a product he or she needs to be convinced lewd and attracted convinced lewd and attracted attracted aggressively promote so it's not a great day this is after profit so focus is the forms for following this concept is on pushing the products underline karo pushing the products from by undertaking aggressive selling and promotion efforts underline kari aggressive selling and promotion efforts to make customers buy what is offered to them even when they have no intention of buying it matlab so that's why you can promote the product that you don't need to buy the product that you don't need to buy the product okay selling relies on buyers manipulation underline the term buyers manipulation all buyers cannot be manipulated मैनिपलेट और यह तो आपने को ऐसी चीज चेप दी जो उसको नहीं चाहिए और इसको घर जाकर रिलाइस हुआ और यह क्या लिए आया मैं तो हो सकते हैं वह आपका बैट नीम भी स्प्रेड कर दे अब मानलब फुलकित के एक दुगान पर जाते हैं उसको नहीं चाहिए उसको बात में कहरा कि मम्मी बाप रिलाइस कराते हैं तो अग्ली बार क्या हो अपने फ्रेंड्स को क्या बोलेगा कहीं भी चला जाए हो तैकर इस दुगान तो मत जाए होगा यह सो नो कहीं भी चला जाना इस दुगान तो मत जाना यह तो आपका वो खलाब नाम भी ठ्रेड कर साथ हैं अब आते हैं marketing पर तो marketing concept क्या कहता है that the firms can achieve their goals by identifying the needs of the customers in the chosen market and satisfying them better than the competitors अगर आप एक ऐसी फर्म हो जो जो मार्केटिंग को रहे है तो आपका फोकस की स्थूपर रहेगा आपका फोकस रहेगा उनकी कस्क्मर की नीज को समझना तो ऐसे प्रोड़क्स को बनाना जो उनको सैटिस्फाइब कर सके बैदें दिन दो फोकस फॉलिग्टिंग कॉंसेट इस एक बहुत ही अच्छी एक लाइन है यह इन लाइस को आपके बिस चेप्टर में यूज कर सकते हो इसको इस पॉइंट को क्या कह रहे है कि क्या होता है उसको हम कहते है नेल कुछ और समझ रहे होगे तुम वह चीज नहीं है पैक होटी एक नेल अब पार पूँदाओ अगर कोई चीज है एक स्कुरेट पोल है जगा है अगर मांपर चीज को आप प्रिट करोगे तो वह नहीं होएगी ना आपको एफट करना पड़ेगा बहुत पोस्त लगाना पड़ेंगे लेकिन अगर राउंड और राउंड चीज को फिट करोगे तो इ इस लिए इसलिए आप ने मांगा किसे मुझे यह चीज चाहिए आपको वही चीज दे दी तो में ज़्यादा परसुइट करने की ज़्रत नहीं पड़े तो मुझे का मतलब क्या है search firms do not try to fit square pegs in round hole अब आगे चलते हैं नेक्स लाइन में क्या कह रहें नेक्स लाइन में अच्छी है और दोनों ही लाइन को सब्सक्राइब करने तो बसक्ते हैं अब आगे चलते फिलड इसमें इसमें उप्रह नेगे अच्छीजर से बनागे मार्केटिक इसका जीजाते हैं पहले आपकी टारिकेट मार्केट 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 तो पहले हमें देखना है कि हमारी टार्गेट मार्किट के हैं हमारे कौन कस्टमर्स है जैसे मेरे लिए अभी कौन है कस्टमर्स क्लास 12 के साइंस के स्टुडेंस मेरे कस्टमर्स कभी नहीं बन सकते एंग्लिश करने मेरे नहीं बन सकते तो क्लास 12 के कॉमर्स के स्टुडेंट पहला तो यह हो गया कि पहले में इधनिवार करना है कि कॉपिटर से बैटर एंड पाइनली मुझे प्रोफिट भी कमाना है क्योंकि मैं यहाँ पहे कोई सोशल सर्विस करने के लिए लिए नि पैड़ा मुझे प्रोफिट भी कमाना है तो पांच क्या हो गया है मारे फिलर पिलर पिलर इदेंटिफिकेशन अफ टॉप्ट ओप ए और कस्टमर्स अंडरा करी development of product or service for satisfying the needs of the target customer satisfying the need for the link and doing all this at a profit ये सब करते हुए मुझे profit भी earn करना है अब आजाओ इसके पहले drawback प्या क्या कहता है इसमें आइटिफिकेशन कर रहे हैं पहले सबसे पहले आइटिफाय कर रहे हैं तो नीड और वांट पहले बता लग जानी जी ना पहले तो मैंने यह देखा कि मेरे अपनी बात करूं तो जैसे क्लास 12 फॉर्मर स्टूडेट कि उनको बिजन से नीड किसके को है वह मेरे कर नीड हो गई पर मैंने अपनी सच पता हूँ तो आप से दस बादर साल पहले जब मैंने पढ़ाना शुरू किया था तो अपने एक्जांबल देता हूँ तो क्या होगा सबसे तो मैंने देखा कि पर उसके बाद मैंने एक दो डेमो खुश होए देखके पिर जाके देखा तो मैंने इसको प्रॉपिट मैं कनवर्ट किया तो यह मेरी पूरी सिक्वेंट्स है कि इस लेक्टु मैनी सोचल एंड इन्वार्मेंटल इल्स लाइक पॉलूशन ड्रग अब औरिंटेशन की बात करते हैं औरिंटेशन का मतलब होता है जुकाव जुकाव तो एक बात हो यह कॉंसेट सेलर के बारे में स कि मार्केटिंग कोसिब्ट डिव्लस मार्केटर अन्डराइन करें मार्केट उलिंटेशन मतलब यह मारेकिट के बारे में सूच ते हैं मार्केट मतलब कस्टमर ब्राकेट में समझने के लिए समझने के लिए सब्सक्राइब करनी है रिगार्डिन नेक्स लासे चेटर अब ये सुसाइटल मार्केटिंग कॉंसेट क्या कहता है मतलब क्या हुआ की सब्सक्राइब करनी है उसमें सोचल गोल्स को ही अप्डाइब कर खाहतें नथें परफम्स्ट्मर कलते अनुद नशचान में वेल-बीगिस एन्हांस अज्यान मतलब लोगो को में भी अच्छेब को जोचेब many social and environmental ills like pollution, plundering of earth's resources, pollution, जैसे crackers वगएरा हो गए, plundering of earth's resources जैसे मना भी आपको ये species वगएरा का नाम बताया, extinction of many species हो गए, plundering of earth's resources, मतलब कोई भी हम चीज को deplete करे कोई जो rare है चीज, उसको हम खतम करे extinction of many species में जैसे आपको बताया black deer को मारते हैं, लोग, tigers वगएरा को मारते हैं, drug abuse नहीं समझ माई है पूरा, ठीक है, अब मैंना आपके सामने, तीन question रखोगा, भी लिखना मत, मैं लिखवा होगा, डिक्टेट करा होगा, मैं आपके सामने तीन question रखोगा, आपको मुझे बताना है कि कौन सा अब यूसेबल इन ताइमस अफ क्रोना, ठीक है, ये question है, विच कॉंसेप्ट और marketing management philosophy is highlighted होगा, तो चुछेबल, तो चुछेबल, तो चुछेबल, तो अजी, selling concept, marketing concept, marketing concept, और जान भी आप ट्राये करो कि, देखो, गिरीश, कॉन सा, में को सुनि रहू, अपको सुनि रहू, आपको सुनि लाँ, मैं कोशिल पेट करता हू, ABC Limited, a manufacturer of school bags, adds a water holder या sanitizer holder, in the design of its school bag, to make it more usable, during the corona times, तो ये कौन सा concept आपको लगरे हैं, marketing concept, आपको बएम, पेले बात करते हैं, गिरीश, किरीश, एक बात दा, लेकिन कुछ ऐसा नहीं हुआ ना कि आपको लेना पड़ेगा यह नहीं लेना पड़ेगा उसने एक मैं एक कंपनी हूँ मैंने अपने प्रॉडेट में एक और फीचर एड़ करे लिए तो यह मैंने क्यों किया मैंने को कोई मजबूर करने लिए इन दोनों ने बोला कि मैंने यह बोला है कि कस्टमर्स ने बोला था इसको एड़ करने तो सब्सक्राइब करने कि कहीं कोशन में यह हिंट था कि नीड है किसी कोई सैनिटाइजर होल्डर गी इस है ने क्या बोला तो इंड तो इंड विडिया था इसी कोशन में एक लाइन चेंज करता हो कि अधर सेनिटाइजर होल्डर ऑंड़ रिक्वेस्ट अव सुम अब था इस स्टूदेंस अब बताए यह मार्कितिग होगा सब्सक्राइज करो इस कोशन को इन थी में करो और देखो इस वजह वज़ा को पकड़ो वज़ा क्या है किस वज़े से वह हो रहा है तो जो उसकी वज़ा आप पकड़ोगे that will be all अब बच्चो क्या करो मैं अपने तीनों कोशन्स लिखा हुगा अपना छोड़ा छोड़ा लिखना है बड़ा नहीं क्योंकि मैं बसके पाद एक दो चीज़ा और लेक्षण दों बसके अब आप दो उस शीट पर आप क्या करो इस तरीकिक की टेबल अँगे जहां प्र आपने को श्राड़न लिखेगे यहां पर अपने कोशिंट लिखेगे यहां अपना दूंसेट यह कए स्टेडी हो गी मारि और पर लिखो मारेकटिटिंग अगर नोट में जगा नहीं है तो एक sheet पर लिख लो और उसको अटाच करते हैं चले बथ बोलु यहां हम लिखेंगे केस जो हमारा कोश्चन आएगा और यहां उसका आंसर अच्छा मैं यह कह रहा था कि हमारा इस्टिटूट है ना वो हर मतलब सौरे बीक में दो या दिन तीन दिन कुलता है और आप लोग जब भी वो पुझा अपनी बुक्स कर लो जाके इस्टिटूट से आप तीनों ही पार साहते हों जानवी गरीशन पुलकित और गरीशन आपने लिए पुलकित ने ले लिए तो आप लेया ना पुलकित जाके आप पे अपना अब ना रैंडम है आपको मैं बता जब ने को पुल जा अपुलकित देख को पुलें आप लेगा तो मैं ग्रुपपे इसी पंपोर्म करें तो एप्या कोशन लिखिय के इप सीधियर के अबीसी मैन निवेक्ठूर अब्स्क्टूल बैक्ट्रयर फ्कूलख स्थनवाट अग्स आई आई आद आई आई तर सूंधसरा ॉ बहतर होड़ ऐस आइंधसरा द कड़ व कर आई आई in the design of in the design 2-1ॉ ईंड़्य 01 hazır that तो में इन वह उप्टाइए कॉन साथ वाराइट साइट में रिखिये प्रॉडट कॉंसर तो कि इसमें हमने अपने हिसाब से अपने रिसरच करके अमने इसको प्रॉडट की क्वालिटी को इंप्रॉफ किया next question निखे पहले वो लाइं कॉपी कर दो ABC's company manufacturer of school bag adds a a sanitizer bottle holder a sanitizer bottle holder in the design of its school bag in the design of its school bags on the request of the students and parents after receiving the request from students and parents यह हो गया मारा marketing concept lastly लिखे वोई line copy कर दो school bag manufacturer changes the changes the fabric changes the fabric of its school bags to make them more eco friendly environmental safe to make them more environmental safe which concept was a societal market अब अब एक ना बच्चों कोश्चन आता है अमेना comparative study आज़ी है कि compare करो दो concept को तो अब आपने टेबल नाएगे हैं यहां देखेगा अब हम एक टेबल बनाएगे पहले मैं उसका वो बनाता हूं कि कितने कॉलम्स इसमें सबसे पहले उपए हम बनाएगे शे कॉलम्स अब मैं आपको एक एक बेसिस प्राइगे बताओगा और उसके आगे के बताओगे इतना टेबल बना लिजे बहरे इसको इस प्रें ने आप एक पेज पर बना लो उसको पिस्टन नोट के साथ इस टेपल ला पेस्ट कर दो डब्लुशंक में उसको कॉपी कटिए तब ही मैं कह positivity करना इस week ना भूट कर लेना प्रिक अब next week मतब next chapter चुरो टो उसके भी pages पर करो ग़र तो दिख्कर आईगी ना मिस ले सुझाएगे तो कोशिच करना है इस इस week प्रेस करना है चलिब बदाओ सबसे पहला बनाये पहला बेजिस तार्टिंग पॉइंट है तेको अब्रदक्शन कहां से स्टार्ट होता है यह concept फैक्टरी से हम प्रॉट अबनाना शुरू करते हैं अब पॉर्ट बनाना शुरू करते हैं प्लाट है अधिक फैक्टरी से मार्केटिंग कॉंसेट मार्केट से कस्मारी की नीज और मार्केट से एंड सुसाइटी अब आईए मेल पोकस क्या है और प्रडूक्शन कॉंसेट का मेन कोकस है कॉंकिति और फोर्ट प्रॉडट कॉंसेट का क्वालिटी और अव्ड़ॉड को इसको में सेल करना कैसे दूओ एक्सिस्टिंग व्रॉडट का क्या है का स्टमारी की नीज और नहां पे किस्टमार की नीज़ और स्टाइटी नीज़ अब अब आते हैं अब आते हैं अब आते हैं पर लिख लिया है यहां तक सब ने अब यह जो है न दो यह बहुत इंपॉर्टेंट है मीन्स और नीज़ यह बहुत बार पूछ जाते हैं मीन्स अब मीन्स का क्या मतलब हुआ कि अपने कैसे अचीव करते हैं तो मीन्स कैसे है कि अब अब लेविल्टेन परेसे आप और अड़क्षिन बड़ाकर थियां प्रजण बड्यर और परेसेत कर है by undertaking मास्ट ईब यहां पे कैसे होगा प्रॉडट में इंप्रॉबक्मेंट करकर के बाइंड़ेगीं वाइंड़ेकिंड इम्पॉब्मेंट मैं बाइंड़ेगीं वाइंड़ेकिंड पॉड़ेक्ड इंपॉब्मेंट अब Selling concept में क्या है कि हमें क्या करना है Selling Aggressive Selling and Promotion Aggressive Selling and Promotion अब इसमें क्या होता है Marketing में चारो चीज़े अच्छा प्राइज देके अच्छी प्रेस्मेंट अच्छी प्रमोशन इसको कहा रहता है By Undertaking Integrated Marketing Techniques By Undertaking Integrated Marketing Techniques Integrated Marketing का मतलब क्या होब that is product, price, place and promotion product, price, place, promotion इस दोनों के लिए सेम है इस दे मैंने ना दोनों में लिखे है दोनों में सेम है integrated marketing का मतलब आप bracket में अपने लिख लो that is product, price, place and promotion जान भी समझा रहा है येस सर बस लास्ट चीज़ बचलिए ये पिर एक दिस्कूशन करेंगे चतम लिख लिखे है अपने यहां लिख जताओ कि में बल्टों जगा गम है ना यहां लिख लिख लिखे है यह देखो लास्ट है हमारा में से सीचल का क्या है इंटी सेम है इंटी यहीवाला जो मार्केटिंग करना वो ही सुचाइट यहां पर आजो एंड्स एंड्स मतलब प्रॉफिट पाइनली किस तरीके से चीव होएगा तो पहले मतलब प्रॉफिट अचीव होएगा प्रोडक्शन की वज़े से प्रॉफिट तू वॉल्श्यक्षन ज्यादा बनाके वह बेज़के होब फट्रू प्रो फट्रूर्ट प्रॉब D यहां पर sales volume है, यहां पर production है, यहां पर sales volume, ज्यादा बेच के, यहां पर क्या होगा, profit to customer satisfaction, यहां पर, profit to customer satisfaction and social society, ज्वेलपना, यहां पर यहां पर वही होगया, ना, main focus, तो हर बिजनेस में होते हैं प्रॉफिट तो चाहिए तो क्यों लिख रहे हैं क्या प्रॉफिट तो है उसमें चाहिए है आप से कोशन पूछे जाता है कभी-कभी कि आप आइडेंटिफाइड़ कॉंसेट जो आया जो आपका कॉंसेट है और इसके बाद पूछा जाएगा ए तो मीनिंग फोकस एंड्स एंड्स इसलिए आपको मैं अलग से या लग से पूछने जाते हैं क्या है सब्सक्राइब यहां तक समझ में आया बापको अच्छा से पांचों कॉंसेट समझ में आ गए अब देखो बच्छो में को आप आपसे यह आज का मारा टॉपिक का लास्ट अब मेरे को एक दो बाते आप से करें पहली चीज़ तो यह है बच्छो कि इस चेप्टर में अभी इंट्रोड़क्शन में रेक शेकिंड पीच्छन कि इस चेप्टर में इंट्रोड़क्शन में इंट्रोड़क्शन फॉट्यॉ प्रक्शन जो हमारा पार्ट है अभी उसमें थोड़े से लेफ्ट ओवर टॉपिक्स बचे जिसमें भी वन आर वन एंट आप आए की प्लास लग सकती है ठीक है उसके अलावा जैसे मैं आपको पहले भी बिलाया था कि जो हमारा प्लेस वाला है उसमें जो जितना मेरे को पता है जो हमारा दूसरा बैच चल आए उसमें इस सैटरेड़े उनकी क्रास सतरेडे उन संड़े होती है शुरू करेंगे फिर्स लाइटी सैट्यूर नुम्बर वन जो है वो फिनिश हो कि अब आप से बाग ऑप पीनियन ले रहा हुआ हाला कि दो पच्चे नहीं आए मैं क्या चाह रहा था इनकी क्लास पर जैसे को कोशिश करें कि चाहिए कि इस बैच में आउ और अपना प्रिंसिबर से शुरू कर दो और आप हमारा को इसके बाद चैटर नंबर वन से ही शुरू कर आओ तो में को बताए कॉन सा अपको ज्यादा कर लो कि रख लो कूल कि आप बताओ बताओ इस तो अबी दो क्लास तो आज तुस्डेय थास्टे को भी इंट्रोड़क्शन भापे क्लास हो चुग है अलरडी चाप्राश गया है तो आपको तो हम उस टाइम पर इवनिंग में डाल दे तो इवनिंग में रह लेंगे तो तब सब्सक्राश के बाद रख लो इतने के बाद शिक्स ओक्राश के बाद रख लो जाएगे उसके बाद देख लेगे एक चैपर इंडिविक्ट्री कर लेते हैं एक और दो बैच बनाके जैसे स्कूल स्टार्ट हो जाएगा फिर वो साटर्ड़ जैसे अभी जब तर स्कूल स्टार्ट नी होगा तब तक हम दो बैच बना लेते हैं अगर तब हुआ तो मैं उसके बदम चाहिए तो उसको हम लग से करादे हैं ना यह ऐसे कर लेगे तो आभी आपका लगी चलनर रेते और आपको यह इस बजय है कि आपकी 12 जैं तर्ज्जे को क्लास नहीं है कि मुझे करी आगा सब्सक्राइब हो नहीं है लेकिन सर अतल सर कभी रख लेते हैं बेना बताया तब कमिल को नहीं घ्लास नहीं ठाएगे, उसकी जग़ा कल है बाराबजे, और आसमा इंट्ड़क्शनप ठीक कर दो दो दुद्र कि कर दूधाद्गे को नहीं है प्लेस शुरू कर देगे एक बाइब बच्चे बच्चे बच्च कर लेगे और उनका भी व्यूपॉइंट लेगे चलो पर बच्चों देखो एक आठी बोला जान पी यहां में को पता है वैसे तो शॉट है कम टाइम है त्यागि अगर मैं को रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज अब समझ के सबके बारे में एक पैराग्राफ मतलब एक लाइन मीनी फोकर जितना आप लिख सकते हो लिए आज रात इंगे बच्चों कल मिले भी बारा बजे कोई डाउट तो नहीं किसी नहीं और जान में ठीक करो क्या हो क्या गए आपको थोड़ा है डेको टेस्मे पेंद रहो अच्छा वो रहा ध्यान को अपना देसी मेडिकेश वगदा जो है मममा को बो देसी मेडिकेशन वगदा दे आपको यह उसी से ही जाएगा थोड़ा प्रास्टीम सब्सक्राइब का लूग रोब ग्रा ओके तो भी मिलते है दावड़ावजे ह कि अपसे विदर के रहा हूं प्लीज या डिपोजिटर पीस अलसो जब तोड़ा कंवीजेंट हो जैसे भी कंवीजेंट हो अपने पीस पॉड़ एक वो था में को में को प्रोजेंट के लिए बूशना था